आप सब को नमस्कार इत्ती अच्छी बैठक की बातचीत कहां से शुरू करें शायद जहां आप बैठें वहीं से शुरू करना चाहिए आपके दाएं हाथ पर इस हॉल में तीनों जगे कुछ न कुछ दीवार है एकी तरफ खिड़की है कभी आपने सोचा कि किसने बनाया इसको वहीं खिड़की क्योंकि शायद इसके जो आर्किटेक्ट रहे होंगे उनको मालूम होगा कि आज 26 नॉंबर को कुछ होने वाला है इसलिए आप इस खिड़की से जाक के देख सके इतनी दूर की सोच के जिस आर्किटेक्ट नहीं एकाम किया उसको भी एक सलाम यहां से आप नीचे उतर के कुछ दूर पे जाएंगे तो लोदी गार्डन नाम का एक बगी चाहे उसमें एक सुन्दर पुल है पत्थर का बना हुआ बहुत सारे लोगों ने देखा होगा कुछ लोग नहीं देख पाए तो आज और कल आपके पास मौका है इस इस इलाके में ऐसा कहते हैं कि अकबर के दौर में इसको किसी नवाब बहादुर ने बनाया था अंग्रेजी में जहां भी लिटरेचर इस पुल के बारे में मिलता है वो वन नवाब बहादुर लिखा है उनके बारे में कुछ उनको ठीक पता नहीं पुल बहुत सुन्दर है साड़े पांस सो साल पहले का बनाया हुआ आप से दस कदम की दूरी पर देश में जो राज करने वाले लोग हैं वो यहां जॉगिंग के लिए भी आते हैं सुबह सुबह आप आएंगे तो इस पुल के उपर से वो गुमते हुए मिलेंगे अपनी सेहत का ध्यान रखकर वो यहाँ आते है उनके ध्यान में शायद आया होगा मैं तो उनसे मिलाने हूँ, कभी मिलूँगा तो पूछूँगा कि जिस पुल पर हम दोडते हैं, वो पुल क्यों बना होगा साड़े पांसो साल पहले और इतना मजबूत, इतना सुन्दर, ख्रमा करें ऐसा कहने के लिए कि CPWD का aesthetic sense उसमें नहीं है, वो एक सुन्दर नमूना है, पत्थर का और मजबूत इतना कि आज तक हम से तूट नहीं पाया नहीं तो हम तो शायद उसको तोड़ भी देते कई पुल तोड़े हम लोगोंने, लेकिन कभी ये ध्यान में नहीं आया कि ये पुल क्यों बना होगा पुल क्यों बनाते हैं हम लोग, नदी पार करने के लिए उसके नीचे से एक सुन्दर नदी बहती थी बहुत दिनों तक बही अभी कुछी दिन पहले उसको हमने मारा है जिस चिंता में हमें एक सप्ता यहाँ पर बैठे हैं अभी एक दिन बाकी है तो ऐसी गुमनाम नदी की मृत्यू पर भी हमको थोड़ा सा शोक परगट करना चाहिए और इस नदी का नाम भी ठीक नहीं मालू शायद सुनेरी रहा हो तो पक्का नहीं कह सकते मनु जी यहाँ पर बैठे हैं पिछले साल इनकी संस्था इंटेक ने एक बहुत सुन्दर एक्जिबिशन लगाई थी मेरा दुरबाग के था मैं उसको देखनी पाया आखरी दिन आया तो वो बंद हो गया था उस दिन उसमें एक नक्षा है जो शायद पहली बार इस नदी को दिखाता है और ऐसा कहते हैं लोग आप में से कुछ लोग मुझसे जादे जानते होंगे 1926 तक ये नदी यहाँ से बही है जहां हम बैटें याने इतनी अभी की घटना है और हम एक नदी को बचानी पाए तो इसकी पीछे क्या कारण होगा मुझे लगता है कि आप इस तरफ जाएं जो खिड की इशारा कर रही है उसमें लोदी गार्डन की तरफ पीट करके खड़े हों आपके सामने खान मार्केट की तरफ जाने वाली सलक होगी उस सलक पर से आप देखेंगे तो आपको नदी दिख जाएगी आज सलक है उसमें गाड़ियां दोड रही होंगी लेकिन तब उसमें शायद नावें दोड़ती होंगी और ये फिर सीधे जाकर पहले मुझे बताया गया था कि पुराना के लेकी मोट में मिलती थी उसकी सुरक्षा की उसकी रखवाली करती थी फिर ये भी बताया कि नहीं कुछ नक्षे ऐसे बताते हैं कि वो मोट तक नहीं जाती थोड़ा दाइन तरफ बल खाके बारा पुला के नीचे से निकलती थी तो ऐसी सुन्दर चीजें हमारे आसपास थी और हमने उनको न जाने किस कारण से मारा पुल का नाम है अटपुला इसके आसपास दिल्ली में और भी पुल है इस तरह के नाम के इसी वजन के एक का नाम सत्पुला है सत्पुला आपको साकेट की तरफ कभी जाएंगे तो मिलेगा फिर एक बारापुला है बहुत कम लोगों को अंदास होगा कि बारापुला एक हिंजडे का बनाया हुआ है आज तो कहीं कहीं हिंजडे चुनाओ नाओ भी लड़े हैं जीते भी हैं, कोर्ट ने बहुत उनको सम्मान के साथ एक आदेश देकर समाज का हिस्सा भी बनाया है, कुछ अच्छे अंदूलन भी हैं जो हिंजडों की अपनी सदस्यता की तरह स्विकार करते हैं, और आज हमारी बैठक में कोई नहीं होगा, लेकिन अंदूलन की बैठकों में उनकी भी उपस्तिती मिलती है, साधरन सदस्य की तरह समाज के, तो इतना बड़ा काम एक हिंजडे ने किया, तो ये 1914, 15, 18, 20, 26 कब नश्ट्वी मालूम नहीं, आज 2014 है, 100 साल पहले थी, इन सब के बारे में हम लोग कुछ सोच नहीं पाते हैं, दिल्ली राजधानी बनी तो ये चीजें गई, सड़क की जरूरत है राजधानी को, लेकिन नदी की नहीं है क्या, सड़क को नदी भर के बनाया हम लोगों ने, कैसे निर्ने लिया होगा, उस समय कोई RTI था के नहीं, कोई बड़ी अदालत नहीं थी, क्या नहीं था, क्यों नहीं इस बात को रोक पा बकरे की मा कब तक खेर मनाईगी, तो वो हालत हमारे आसपास की नदियों के, दो दिन से चर्चा होई है, हिंडन में जहर बह रहा है, ऐसा भी लोगों ने कहा, तो ये हिंडन भी NCR के कारण, तो ये नदियां अगर सांस लेने लगे, उनका दम घुटने लगे, तो क्या हमा हमारी राजधानी हम बचा पाएंगे, तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ों को आप देखें, तो पूरा देश आज दिल्ली की फोटो कापी दिखेगा आपको, बार बार ऐसा लगता है कि जहां जहां विकास हो रहा है, हम सब जगे अपनी नदियों को मिटाने की कोशिस में है हमारा देश, हिंदुस्तान, उसके बारे में बच्पन से हम लोग एक गाना गाते हैं, सारे जहां से अच्छा, उसकी एक पंक्ती है, एक लाइन है, गोदी में खेलती हैं जिसकी हजारों नदियां, आद तो ये लाइन गाते हुए बनेगी नहीं आपसे, गोदी में सूकती हैं जिसकी हजारों नदियां, तो ऐसी स्थिती में ये जो अमरगीत है, वो ठीक लागू नहीं हो पाता, छोटी नदियों को हमने सुखा दिया, मार दिया, बड़ियों के साथ हम ऐसा कर नहीं पाएं, क्योंकि उनमें मानसून में इतना जादे पानी आता है, कि वो हमारे खाए सुखने नहीं वाले, हमरी मजबूरी यह नहीं तो हम उनको भी खतम करके एक सलक बना देते हैं, कान मार्केट के आगे, गंगा के उपर, फिर हमारा क्या होता बाड में वो हमको बहुत भयानक चित्र सामने आता, तो बड़ी नदियों को हम मार नहीं पा रहें, पर उ पान बना रहें, उनका पानी इधर से चीन रहें, उधर से चीन रहें, और वो चिला के शायद कहती भी होंगी, लेकिन हम उनकी बात तो सुनते नहीं हैं अभी, ये सारी चीजों के बाद, ऐसा लगता है कि कभी-कभी, जो नदियां गंदी हो गई ही, जिनको हम मार नहीं प करते हैं और हम घोशित करते हैं कि अब हम गंगा को साफ करेंगे दो बार ऐसा हुआ है एक सरकार ने आने के बाद गंगा सफाई योजना घोशित की एक सरकार ने आने के लिए गंगा सफाई की घोशना योजना एक सरकार चली गई दूसरी सरकार न जाये तो अच्छा साफ कर के जाए नहीं तो ऐसा हो सकता है कि वो भी उसी में चली जाए पर आज हम लोगों को ये दुखत बातें जादे दोहराने की जरूरत नहीं है मुझे लगता है कि ये अवसर है भगिरत प्रयास के सम्मान का तो आज हमको प्रेना वाली चीजें ही आपस में बात करनी चाहिए मुझे इन्होंने हुकम दिया है कि थोड़ा मैं दो चार मिनिट ले सकता हूँ वैसे तो जादे बोलने का मौका नहीं है लेकिन मैं जो सजल जी ने भी बहुत अच्छे से कहा कि ये प्रयास है तो हमें ये भी देखना चीए कि ये प्रयास मूलता जिसके नाम पर हमने याद किया भगिरत उनका भी प्रयास था अगर प्रयास नहीं होता तो क्या होता उससे पहले आपको थोड़ा सा किस्सा पुरानिक जो है उसको रिपीट करने वाली बात नहीं जो चीजे हमारे ध्यान में नहीं आई उस किसे में वो बताता हूँ सगर राजा सब लोग जानते हैं उनकी दो पत्निया एक से उनको दो बेटे हुए और एक से साथ हजार और फिर जैसा हमेशा होता है आज भी जो पार्टियों को लगता है कि चुनाव आ रहा है तो हमारा राजजी का विस्तार होना चीज़िए तब शाहिए चुनाव नहीं होते थे लेकिन राजा विस्तार करने के कोई न कोई बहाने खोज लेता था तो उसने अश्वमेद घोड़ा छोड़ दिया कि तुम जारखन जाओ, तुम महराज जाओ, तुम जम्मू कश्मीर जाओ और सब जगे हमारा राज हो जाए राज बढ़ाना भी एक रोग है और जो राज पर बैठा उसको ये डर लगता है मेरा सिनासन हिल जाएगा तो इंद्र का आसन हिल गया, इस घोड़े के छूटने से उन्होंने बदमाश्य की चुनाव लड़ने के बदले उन्होंने घोड़े गायाप कर दिया जैसे बूद कैप्चर करते हैं हम लोग आजकल तो उन्होंने घोड़े गायाप कर दिया और घोड़े को जाके कहां रखा कपिल मुनी के आश्रम में बिना उनको बताए अब ये साथ हजार बच्चे किसी के हो आज तो पार्टी की मेंबर्शिप कित्ती होती मालूम नहीं लेकिन साथ हजार तो उनके परिवार की मेंबर्शिप थी लोग तो एक ही बच्चे का रोना रोते रहते हैं कि वो पार्टी में सब कुछ कर रहा है यहां तो साथ हजार थे उनके तो उन्होंने सारा हिंदुस्तान खोड मारा गोड़े को धूरने के लिए और उनको मिला जब कपिल के आश्रम में तो उन्होंने उनके साथ गाली का लोच की जो का आज़ी कल भी चलता है वो तो उन्हों को क्रोध आगया मुनी है तो उन्होंने क्रोध से उनकी तरफ देखा और भस्म कर दिया सब के सब ठंडे हो गए अब जिम्मेदारी आई सगर की के इनका उद्धार कैसे करे इतने लोगों का कोई बचे ही नहीं उद्धार करने वाला साथ हजार तो खुदी चाहीद हो गए तो दूसरी पत्नी के जो दो बच्चे थे उनमें से अंशुमान को ये जिम्मेदारी दी गई कि तुम जाओ बेटा और पता करो कि इनको कैसे ठिकाने लगाएंगे इनकी राख को इनका उद्धार कैसे होगा तो उन्होंने भी बहुत सारे कंसल्टेंट देखे होंगे घुमे होंगे उनको कोई गरुन भगवान मिली और उनका तुमको गंगा का पानी लाना पड़ेगा गंगा कहां बहती है और उनका उपर बहती है अरे उसको कैसे लाएंगे पर उन्होंने कोशिस की गंगा को लाने की वो नहीं ला पाए फिर उनके बेटे आए दिलीप उनने भी प्रयास किया वो भी नहीं लापाए और दिलीब बहुत अच्छे राजाओं में रगुवंश की जो पूरी सूची है उसमें सर्वोत्तम जो राजा गिनाय जाते हैं उनमें होंगे इसके बाद दिलीब के बेटे आए भगिरत और उनकी जिम्मेदारे आई तो देखे आप चार पीड़ी राजा की बदली तब तक गंगा नहीं आई है भगिरत ने कहा कि मैं प्रयास करूँगा गंगा लाओ योजना नहीं बनाई उन्होंने गंगा लाओ मंत्राले नहीं बनाया और संस्कृत में कहना हो तो गंगा अवतरन मंत्राले नहीं बनाया उन्होंने अभी संस्कृत का भी दौर है थोड़ा केंद्री ये बजट नहीं रखा उन्होंने उसके लिए कि भई या पचास हजार पचास क्या छपपन हजार करोड वगरा उन्होंने तपस्या की सघ्याग जी ने भी तपस्या का दिक्र किया दूसरा तपस्या में शरद्धा भी रखी विज्ञान भी रखा गंगा को ऊपर से नीचे लाना है नीचे से उपर नहीं ले जाना है अभी हमारे नए भगिरत और नए राजा जादे तर नदियों को नीचे से उपर ले जाना चाहते हैं नदी जोडों का हम जादे आज विस्तार से बात नहीं करेंगे तो पाताल की कोई गंगा हमारे यां पाताल गंगा भी शब्द है आकाश गंगा भी तो पाताल गंगा को लिफ्ट योजना बना के उपर नहीं लाना था उनको उपर से नीचे लाना था जो नदी का स्वाभाविक सुभाव है जिस पर कल एक पूरा सेशन बैठा इस बड़े सदन का के नदी का सुभाव है उपर से नीचे बहना तो आज हमारे लोग तपस्या न लादी को बचाने वो योजना बनाते हैं और जहां हम बैठें इसी के पड़ोस में वर्ल बैंक है उससे लोन लेने जाते हैं और कहते हैं पैसा दे दो हम नदी जोड देंगे कुछ न कुछ कर देंगे आप हम पे भरोसा रखो तपस्या नहीं आती हमको तो यह है हिंदी में जिसको उल्टी गंगा बहाना कहते हैं वो होता है और इसमें फिर पांच साल की जोजनाएं बनती हैं बड़ी बड़ी बातें होती हैं और भी कुछ चीजें इस समय हो रही हैं पर मुझे उस पर जादे जाने की जरूरत नहीं लगती मैं सिर्फ एक चीज कहके खतम करूंग नदी जोलो के बारे में कि प्रकृति के पास समय की कोई कमी नहीं थी पांच साथ करोड साल का इतियास है जिसको आज हम अपना देश कहते हैं उसको बनने में और भी लगा होगा तो पंच वर्शी योजना के बदले वो पांच करोड साल की योजना में इतनी नदियां बना देती दुरंतों की तरह या एक माला पहना देती भारत माता को उसका नाम मुद्रिका नदी रख देती जैसे वो दिली में मुद्रिका वगरा चलती है परिक्रमा नदी रख देती कि तुम इसकी परिक्रमा करो तुम्हारा ये नाम लेकिन उसने जो भूगोल बनाया वो आता है, कहीं विंध्य है, कहीं सत्पुड़ा है, कहीं हिमाले है, कहीं अरावाली है, ये सब नदियों को रोक कर उनको अनुशासन में किसी न किसी और तरफ बहने का संकेद देते हैं, तो हमारा भूगोल इसकी जायदे नहीं देता, उसके साथ जादे खिलवार करने की कि ये जो आज इतना सुंदर आयोजन हो रहा है इसमें हमको उल्टी गंगा बहाने वाली चीजों को भी देखना चाहिए और जो लोग सीधी गंगा बहाने के प्रयास में हैं छोटे-छोटे काम कर रहे हैं गुमनाम काम कर रहे हैं उन लोगों को विनम्रता से प्रनाम करना चीए धन्यवाद